जैसा कि पिछले क्लास में हम लोग कहानिय के माध्य हम से समझ चुके हैं कि विविन तरक के जानबर होते हैं और उनका भोजन भी विविन तरक होता है आज इस चीज को हम लोग विश्तार से समझते हैं एनिमल्स लाइक और अधर लिविन विविन विविन नीट फूद तो ग्रोव एंड स्टे हेल्दी जानवरों को भी अनजिवित प्रानियों के जैसे भोजन की आवसकता होती है बढ़ने के लिए और स्वस्त रहने के लिए फूड गीफ्स देम एनर्जी टू डू अल देर अक्टिविटीज बोजन से उन्हें क्या मिलती है उर्जा हर गतिवीदियों के लिए गतिवीदियों से क्या समझते हम लोग जैसे की चलना दौडना इत्यादी डिफ्रेंट अनिमल से डिफ्रेंट टाइपस ओफूड विविन तरक के जानवरों का ही बोजन विविन तरका होता है जैसा की फ्यूगर में देख रहे हैं गाय क्या खर रही है पौधे खर रही है और कुटे को क्या पसंद है हड़ी उनके भोजन करने की आदतों के आधार पर जानवरों को अलग अलग विविन समूवों में बाटा गया है युद्धंध अनिमल्स जानवर्स जानवर जैसे की गाय बैस बंटियां लुक्र गोर्री आध्यूथ जेब्रा और जीराफ जो सिरिक पॉधे खाते हैं। पॉधे से बनी हुई चीज्ये खाते हैं। उन्हें क्या करते हैं। deformis एक प्लांट इटिंग एनिमल्स करते हैं। और herbivores करते हैं या herbivores जैसा की देख रहे हैं elephant, deer, zebra, horse, cow ये क्या खर रहा है plant खर रहे है plant and plant products So they are called Plant-eating animals और herbivores animals like lion, tiger, leopard, wolf and fox that prey on and eat other animals are called flesh-eating animals or carnivores जानबर जैसा की शेर, बाग, चीता, भेरिया, लोम्री, जो भी जो दूसरे जानबरों का सिकार करते हैं और उन्हें खा जाते हैं, उन्हें क्या करते हैं, flesh-eating animals या carnivores जैसा की figure में देख रहे हैं, शिकार करके जानबर को खार रहे हैं अब हम लोग herbivores और carnivores animals समझ गए, अब हम लोग समझते हैं, omnivores के होते हैं animals like bear, crow and pig that eat both plants and animals are called plant and flesh-eating animals और omnivores, humans are also omnivores जानबर जैसा की भालू, कववे, सुवर, जो पौधे भी खाते हैं और जानबर को भी खाते हैं उन्हें क्या करते हैं, plant and flesh-eating animals करते हैं, या omnivores करते हैं humans are also omnivores, इसका मतलब हुआ, मनुस भी omnivores हैं जैसे कि हम लोग खाते हैं न, plant से बने वे चीज खाते हैं और meat, fish यह सब खाते हैं इसलिए हम लोग भी omnivores करते हैं Do you know, animals like vultures and jackals that eat flesh of dead animals are called scavengers क्या आप लोग जानते हो, जानवर जैसा की गिद और सियार जो की मरेवे जानवर का मान्स खाते हैं उन्हें scavengers बोला जाता है क्योंकि वे मरेवे जानवर को खाके बातावरन को दूसी थोने से बचाते हैं और बातावरन की मरेवे जानवर को खाके बातावरन की सफाई कर देते हैं जानवर को खाके बाता हैं